दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से रियल ऑथेंटिक जानकारी ही दी जाती है और इस वीडियो के माध्यम से जो भी आपको जानकारी दी जाएगी वो रियल होगी, ऑथेंटिक होगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में। सबसे पहली अपडेट आपके लिए देखने के लिए मिलती है धन वर्षा को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी बेरोजगार हैं, है ना। बहुत सारे अभ्यर्थियों ने काफ़ी लंबे समय से 2000 का नोट भी नहीं देखा होगा, लेकिन फिर भी आपके लिए महत्वपूर्ण खबर ये है कि 2000 के नोट को बंद करने का फैसला भारत सरकार के माध्यम से लिया गया है। फैसला ये है कि 23 से लेकर 30 सितंबर 2023 तक बदल सकेंगे, लेकिन बाजार में जो नोट मौजूद हैं वो पूरे तरीके से वैध रहेंगे। 2000 रुपये के नोट को चलन से बाहर कर दिया गया है, जिसके बारे में जानकारी आरबीआई के माध्यम से कल देर शाम को नोटिफिकेशन जारी करते हुए दे दी गई थी। अब जैसा कि आप जानते हैं कि 2000 के नोट को बदल बदलने का या बंद करने का फैसला लिया गया है। इस फैसले को आप कैसे देखते हैं कमेंट करके बताएँ, क्योंकि अर्थव्यवस्था के लिए वैसे सही मायनों में 2000 का नोट चालू करना ही एक गलत फैसला था, क्योंकि 2000 का नोट लाने से निश्चित तौर पर बहुत सारी चीज़ों के लिए नुकसान पहुंचा। सबसे बड़ी चीज़ देखने के लिए मिलती है कि इससे भ्रष्टाचार और ज़्यादा बढ़ जाता है, जहां पे 1 लाख या फिर 2 लाख रुपए लाने के लिए आपको 2 गड्डियों का इस्तेमाल करना पड़ता था, फिर आप 2 लाख से भी एक छोटी सी गड्डी में आ जाता था। तो इससे कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार तो बढ़ ही रहा था। 2000 का नोट लाना ही एक गलत फैसला था अर्थव्यवस्था के लिए भी, लेकिन अब इसको बंद किया गया है। तो आपकी राय क्या है कमेंट करके बताएं, क्योंकि 2000 के नोट बंद करने से उन लोगों को बड़ा झटका लगेगा जिन्होंने कहीं ना कहीं अपनी तिजोरियां भर के रखी हुई थी 2000 के नोट को लेकर। अब उनको वापस तो करना ही पड़ेगा। बाकी आप जानते हैं कि नुकसान और फ़ायदे अब गरीब आदमी या आम आदमी के लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसके पास ना 2000 का नोट पहले था ना अब है। पाँच सौ हज़ार बड़ी मुश्किल से हुआ करते थे, वो निकलवा लिए गए। चलिए वापस आते हैं अपने दूसरे मुद्दे की तरफ जो कि संबंधित है लोगों में 500 के नोट को लेकर भी डर है। जैसा कि आप जानते हैं कि 2000 की नोट की अफवाह सुन मतलब बंद होने के बाद से अफवाह फैलने लगी कि 500 का नोट भी बंद हो सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी तक ऐसी कोई भी अपडेट नहीं है 500 के नोट को बंद करने की। अगर कुछ होगा तो आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी आरबीआई के माध्यम से दी जाएगी जब उनका नोटिफिकेशन जारी होगा। उससे पहले किसी भी न्यूज़ पर भरोसा ना करें। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है 8 नई भर्तियों के विज्ञापन के बारे में। फिर हम बात करेंगे पचपन हज़ार पदों पर पचपन हज़ार तीन सौ पैंतालीस पदों पर आने वाली नई भर्तियों के विज्ञापन के बारे में, जिसके संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। जो सात आठ नई भर्तियों के विज्ञापन आने वाले, इनको लेकर कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। अगर बात की जाए इनके विज्ञापनों के बारे में तो यहाँ पे आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी कि आयोग सितंबर अक्टूबर में ऑनलाइन आवेदन लेगा। अगर बात की जाए भर्तियों के बारे में तो पहले नंबर पे देखने के लिए मिलती है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, जिसके आवेदन 14 जून से लेकर 14 जुलाई को होंगे। दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर की, जिसके आवेदन 20 जुलाई से लेकर 13 अगस्त को होंगे। जूनियर इंजीनियर की बात की जाए तो 26 जुलाई से लेकर 16 अगस्त। स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और डी की अगर बात की जाए तो 2 से लेकर 23 अगस्त। जूनियर ट्रांसलेटर की बात की जाए तो 22 अगस्त से लेकर 12 अगस्त सितंबर, माफ़ कीजिए। और अगर बात की जाए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तो 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर। मल्टीटास्किंग स्टाफ की अगर बात की जाए तो 1 से लेकर 10 अक्टूबर तक। ये होगा आपका आवेदन का पूरा कार्यक्रम। परीक्षाओं के बारे में भी यहाँ पे जानकारियाँ दी गई हैं। तो ये तो बात हो जाती है उन भर्तियों के बारे में जिनके विज्ञापन आने वाले हैं। अगर बात की जाए कुल मिलाकर कितने पदों पर भर्तियाँ देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि इन भर्तियों को लेकर विज्ञापन तो जारी होंगे, लेकिन अगर बात की जाए पदों की संख्या के बारे में तो इसको लेकर एक पृथक से नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है, जो कि लगभग पचपन हज़ार तीन सौ पैंतालीस पदों पर आपको देखने के लिए मिलेंगे, जिसके संबंध में यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, क्योंकि अखबारों के अंदर वही आपको बताया गया है जिन भर्तियों को लेकर विज्ञापन इस साल आने वाले हैं। लेकिन अगर बात की जाए इस नोटिफिकेशन को लेकर, इसमें उन सभी भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है जिनके विज्ञापन 2024 में भी आने वाले हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, 2024 के अंदर भी कई ऐसी भर्तियों के विज्ञापन आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे। हालांकि इनके विज्ञापन तो इसी साल आ जाएंगे नवंबर या दिसंबर तक, लेकिन इनके जो परीक्षाएं देखने के लिए मिलेंगी वो 2024 तक होंगी। कुल मिलाकर यहाँ से स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के माध्यम से लगभग लगभग पचपन हज़ार पदों पे आपको ये वैकेंसियाँ देखने के लिए मिलने वाली हैं, जिनके लिए आवेदन जो होंगे वो जून से शुरू कर दिए जाएंगे। आप जानते हैं कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के माध्यम से अलग-अलग पदों के लिए भर्तियों के विज्ञापन निकाले जाते हैं, तो कुल मिलाकर पचपन हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्तियां एसएससी के माध्यम से निकाली जाएंगी। संशोधित परीक्षा कैलेंडर कल देर रात को ही जारी कर दिया गया है। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है गुड न्यूज़ के बारे में एलटी गेट शिक्षक भर्ती को लेकर। फिर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश से निकली नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। एलटी गेट शिक्षक भर्ती हो या फिर जीआईसी प्रवक्ता शिक्षक भर्ती, दोनों लगभग सेम होती हैं, क्योंकि प्रवक्ता आप जानते हैं, आप लेक्चरर के नाम से जानते हैं, और जो आपको एलटी गेट शिक्षक सहायक अध्यापक होते हैं वो यहाँ पे एज ए TGT PGT के नाम से जाने जाते हैं। तो ऐसे में अगर बात की जाए एलटी को लेकर या फिर प्रवक्ता के बारे में, हाल ही में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से इसके संबंध में दो नए नोटिस जारी किए गए थे। उन्होंने कहा था कि जो भी एलटी गेट शिक्षक भर्ती हो या फिर जीआईसी प्रवक्ता शिक्षक भर्ती, इन दोनों के लिए जिन्होंने पुरानी भर्तियों में आवेदन किया था लेकिन किसी कारणवश उन्होंने यहाँ पर नौकरी के लिए ज्वाइन नहीं किया, तो वो अपने अभ्यर्थन को वापस ले सकते हैं। अब ऐसे में बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है।
जिसके अंदर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से बताया गया है कि 27 अभ्यर्थियों के माध्यम से अपना अभ्यर्थन वापस ले लिया गया है। मतलब 27 ने अपना अभ्यर्थन वापस लिया है। इसका मतलब आप समझते हैं कि 27 नए लोगों को नौकरी मिलेगी। आज अगर बात की जाए, एक नौकरी जो मिलती है वो एक परिवार के लिए होती है। आपके परिवार में अगर आपको नौकरी मिलेगी तो निश्चित तौर पे आपके परिवार का कायाकल्प हो जाएगा, पूरे तरीके से बदलाव हो जाएगा। तो सेम यहाँ पे 27 लोगों के माध्यम से जो अपना अभ्यर्थन वापस लिया गया है, ये 27 नए परिवारों के लिए कहीं ना कहीं वरदान साबित होगा। और यहाँ पे ये सिर्फ बात की जा रही है जीआईसी प्रवक्ता के बारे में। अभी इसके अंदर आपको और भी बदलाव देखने के लिए मिलेंगे। राजकीय इंटर कॉलेजों के अंदर जीआईसी में सहायक अध्यापक प्रशिक्षित स्नातक श्रेणी में पुरुष महिला 2018 की अगर बात की जाए तो 15 मई को इसका अभ्यर्थन की वापसी पूरी हो गई थी। अब इसकी द्वितीय सूची जारी की जाएगी, जिसका इंतजार अभ्यर्थी लंबे समय से कर रहे थे। जीआईसी में 15 विषयों के लिए सहायक अध्यापक के पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ और इसके अलावा महिला की अगर बात की जाए तो 5404 पदों पर भर्ती का विज्ञापन 2018 में निकाला गया था। अब इनको लेकर यहाँ से अभ्यर्थन वापसी के लिए अभ्यर्थी लगातार मांग कर रहे थे। तो अभी तक जो जानकारी मिली है वो 27 अभ्यर्थी ने इसके लिए अभ्यर्थन वापस ले लिया है। हालांकि अगर बात की जाए उन अभ्यर्थियों के बारे में जिन अभ्यर्थियों को यहाँ पर नौकरी मिलने वाली है, इसको लेकर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से द्वितीय सूची जल्द जारी की जाएगी। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश से निकली नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसको लेकर जानकारी आज के अलग-अलग समाचार पत्रों के माध्यम से भी दी गई है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि वर्तमान में बेसिक शिक्षा अधिकारियों के माध्यम से अलग-अलग जिलों की तरफ से भर्ती के विज्ञापन निकाले जाते हैं और ये जो भर्ती आपको देखने के लिए मिलती है कस्तूरबा गांधी शिक्षक भर्ती होती है, जिसमें सिर्फ महिला अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। दूसरा, इन भर्तियों में आवेदन करने के लिए यहाँ पे पदों की संख्या बताई जाती है, बाईस हज़ार आपको वेतन दिया जाता है। ये थोड़ा सा बिलर है, लेकिन अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने कई बार बताया है कि आपको गूगल में सर्च करना है डब्ल्यू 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 डॉट तीन बार आपको डालना है, उसके बाद में आपके ज़िले का नाम dot N I C dot in, और उसके बाद में आप सभी के सामने आपके ज़िले की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। उस पर जाकर आप सभी इससे संबंधित नोटिफिकेशनों को डाउनलोड कर सकते हैं अपने अपने ज़िलों के। बात कर लेते हैं यूपी डब्ल्यू एस सी के माध्यम से निकाली गई बीपीओ भर्ती के बारे में। बीपीओ भर्ती के विज्ञापन को लेकर आप जानते हैं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से नोटिफिकेशन जारी किया गया था, लेकिन अब इस भर्ती के अंदर एक बड़ा विवाद देखने के लिए मिला है, वो है ओबीसी आरक्षण को लेकर, जिसको लेकर कल पूरे दिन ट्विटर पर मुद्दा ट्रेंड करता हुआ दिखाई दिया, जिसमें ओबीसी अभ्यर्थियों के माध्यम से ओबीसी आरक्षण बचाव को लेकर मांग की गई। सपा प्रमुख अगर बात की जाए अखिलेश यादव, इसके अलावा और भी तमाम राजनीतिकों के माध्यम से जिनकी तरफ से सपोर्ट किया गया ओबीसी आरक्षण को लेकर, उन्होंने कहा कि ओबीसी भर्ती मतलब भर्तियों के अंदर ओबीसी के साथ अन्याय हो रहा है और हर भर्ती के अंदर ओबीसी आरक्षण को लेकर पूरी सीटें नहीं दी जा रही या फिर नौकरियां नहीं दी जा रही हैं। ऐसे में अगर बात की जाए जो आप सभी के सामने बीपीओ भर्ती का विज्ञापन निकाला गया था, उसमें विवाद ये है कि अगर बात की जाए चौदह सौ अड़सठ के हिसाब से सत्ताईस परसेंट के अनुसार सीटें नहीं दी गई हैं। यहाँ पे जो सीटें मिली है वो सिर्फ वन थर्टी नाइन है, जिसको लेकर अभ्यर्थी ने विरोध किया है सोशल मीडिया के माध्यम से। और बीपीओ भर्ती विज्ञापन रद्द करने की मांग की जाती है, जिसमें संशोधन करके नए सिरे से जारी किया जाए। आपकी राय क्या है कमेंट करके बताएं, इस वीडियो को शेयर कर दें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.